Good morning student. Uh, today we study in the central location question number fourth of India at the head of the Indian Ocean is considered of great significance. Why? Hind महासागर भारत के केंद्र में स्थित होने के कारण भारत को किस प्रकार से लाभ पहुंचाता है? आपसे पूछा गया है कि हिंद महासागर भारत के बीचों बीच है, सेंट्रल में है, और यह भारत को किस तरीके से लाभ पहुंचाता है। तो अकॉर्डिंग टू वर्ल्ड मैप, विश्व की मानचित्र के आधार पर हम देखेंगे, इंडियन ओशन की जो लोकेशन है वो भारत के ठीक सेंटर में है। जो इंडिया है, इंडिया के जस्ट साउथ में, और ठीक साउथ में सेंट्रल लोकेशन उसकी भारत के सामने बन रही है। तो ये किस प्रकार से भारत को लाभ पहुंचाता है, इसकी स्थिति भारत के सेंट्रल में होने के कारण, भारत के केंद्रीय स्थिति में होने के कारण यह भारत को किस तरीके से लाभ पहुंचाता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो इंडियन ओशियन है, इंडियन ओशियन के माध्यम से हम वेस्टर्न जो कंट्रीज़ हैं, वेस्ट साइड की जो कंट्रीज़ है और जो ईस्ट साइड की जो कंट्रीज़ हैं उनसे जुड़ रहे हैं। अगर देखा जाए तो वेस्ट में यूरोपियन कंट्रीज़ हैं, कॉन्टिनेंट यूरोप आपका जो कॉन्टिनेंट है, यूरोप कॉन्टिनेंट यहाँ वेस्ट साइड को है और ईस्ट साइड को एशिया कॉन्टिनेंट है। तो हिंद महासागर भारत के पश्चिम में यूरोपीय देशों को और पूर्व में एशियाई देशों को भारत से मिलाने का काम करता है। सबसे महत्वपूर्ण जो लाभ है इंडियन ओशियन का वह भारत को ये है कि वह वेस्ट साइड की जो कंट्रीज़ हैं, जो यूरोपियन कंट्रीज़ हैं, उनके साथ भारत को लिंक करता है, जोड़ने का काम करता है। और दूसरी ओर जो ईस्ट साइड की जो कंट्रीज़ हैं, जो एशिया कॉन्टिनेंट है, उसको भी भारत से जोड़ने का काम करता है। इस प्रकार से हिंद महासागर भारत को सेंट्रल लोकेशन प्रदान करने का काम करता है, केंद्रीय स्थिति प्रदान करने का काम करता है। Okay, the trans Indian Ocean routes which connect the countries of Europe in the west and countries of East Asia provide a strategic central location to India. Okay.